हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है electric work centre YouTube channel में। दोस्तों इस वीडियो में देखेंगे, जानेंगे एनर्जी smart meter के अंदर आने वाले फॉल्ट या हम कह सकते हैं प्रॉब्लम या स्कैम जिससे हमारा ज़्यादा पैसा कट रहा है, कहाँ पे प्रॉब्लम है, इसे कैसे चेक करें, जांच करें। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ए टू जेड पूरा जरूर देखिए। तो जैसे कि जो smart meter है हमारे यहाँ एल एन टी कंपनी का लग रहा है, आपके यहाँ हो सकता है एल एन टी कंपनी या दूसरे ब्रांड का हो, सबका एक एप्लीकेशन होता है। जैसे हमारा यहाँ पे एक एप्लीकेशन है बिहार बिल smart meter. इस एप्लीकेशन को हम यहाँ पे ओपन करेंगे और देखेंगे इसके अंदर स्कैम किस तरह से है और समझेंगे हम प्रॉब्लम कहाँ पे है, फॉल्ट कहाँ पे है। जैसे एप्लीकेशन को हम यहाँ पे ओपन कर लिए, उसके बाद सबसे ऊपर आता है अकाउंट, यानी जो आपका कंज्यूमर आईडी है, सी ए नंबर वो आता है। उसके बाद होम है, सेटिंग है, your account has been activate, you can make a recharge pay now, यानी आप रिचार्ज कर सकते हैं, आपका अकाउंट एक्टिव है। जैसे नीचे देखेंगे तो your account is a currently in connected state, यानी आपके स्टेट से ये कनेक्ट है। पूरा डिटेल्स आता है। नीचे हमारा अमाउंट आ रहा है, करेंट अमाउंट, यानी इसके अंदर जो पैसा हम डाल कर रखे हैं उसमें से खर्च हो जाने के बाद जो बचा हुआ अमाउंट है वो तीन सौ सत्तासी रुपया हमारा है। इसके बाद किस डेट को हमने कितना रुपया रिचार्ज किया था या मंथली जो एवरेज यूनिट है वो कितना आएगा। सबसे पहले three dot right side corner पे जो है यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम आएंगे एक दो तीन चार नंबर पे व्यू माई एनर्जी कैलकुलेशन। ध्यान रहे इस पे ही हमें क्लिक करके देखना है, समझना है। बाकी बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन हैं जिसको आप ज़रूरत के हिसाब से यूज कर सकते हैं, लेकिन हम व्यू माई एनर्जी कैलकुलेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम अंतर समझने वाले हैं कि प्रॉब्लम कहाँ पे है। जैसे यहाँ पे क्लियर हमने ओपन कर दिया। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका account, electric charge, meter rent, fix charge, credit, debit, different, यानी जो हम अमाउंट इसके अंदर ऐड करते हैं वो डेट बाई डेट शो करेगा, जिस दिन डाल रहे हैं, बैलेंस है, उसके बाद करंट रीडिंग यूनिट है। सबसे पहले लास्ट में हम चलते हैं, यहाँ पे आठ सात दो हज़ार बाईस को बिल्कुल जीरो जीरो है, क्योंकि उसी दिन हमारा meter लगा था। एक दिन पहले का भी शो कर सकता है, थोड़ा बहुत एक्टिवेशन में आगे पीछे होता है। उसके बाद नौ तारीख को देखेंगे तो ग्यारह रुपया चौरानवे पैसा हमारा बिल आया था। नीचे दो यूनिट देखेंगे ध्यान से तो हमारा रीडिंग था। उसके बाद इसके बाद हम चलते हैं दस तारीख को देखते हैं। अंतर आपको यहाँ पे ध्यान से समझना है कि मैं क्या आपको समझाने और बताने की कोशिश कर रहा हूँ, किस तरह से स्कैम हो रहा है। नौ तारीख के बाद दस तारीख को आते हैं तो यहाँ पे दस रुपये इकसठ पैसा और यहाँ पे जो meter रीडिंग यूनिट था वो चार यूनिट हो गया, यानी दो यूनिट बढ़ गया। दस रुपये इकसठ पैसा ध्यान में रखिएगा।
इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, वो देखेंगे। अब यहाँ पे फिर हम देख रहे हैं ग्यारह तारीख को दस रुपये इकसठ पैसा और meter रीडिंग दो यूनिट बढ़ा। यानी यहाँ पे ये कहना है कि आपका जो यूनिट है वो आपका दो यूनिट ही खर्च हुआ, क्योंकि लोड कम ज़्यादा रहता है, फ्लैक्चुएट होते रहता है, तो ये अंतर भी होना चाहिए। दूसरी चीज़, लाइट कम ज़्यादा भी रहती है, कटती भी तो है, वो भी डिफरेंस तो आना चाहिए। फिक्स लोड तो चल नहीं सकता है ना। उसके बाद हम यहाँ पे देख रहे हैं बारह तारीख को तो पाँच रुपये संतानवे पैसा, लेकिन फिर तेरह तारीख को आएंगे तो दस रुपये इकसठ पैसा, यानी फिर दो यूनिट का यहाँ पे फ्लैक्चुएट, यानी ये फिक्स कर दिया गया है, एक सिस्टम से किया गया है। अगर ये सिस्टम से किया गया है या कोई इसके अंदर इशू है तो वो फिर इसे सॉल्व करना चाहिए। उसके बाद आप चौदह तारीख को देखेंगे, वो भी हमारा दस रुपये इकसठ पैसा, फिर ये पाँच रुपये संतानवे पैसा कैसे हो सकता है? पीछे भी हमने आपको दिखाया कि पाँच रुपये संतानवे पैसा यहाँ पे बारह तारीख को है, ये कैसे हो सकता है? ये एवरेज आपका शो कर रहा है, आपका जो लोड है जो चल रहा है उसके हिसाब से तो ये बिजली बिल जनरेट नहीं हो रहा है। इस जो देखा जा रहा है, जो आपकी एप्लीकेशन है उसके अंदर ही ये शो कर रहा है। यहाँ पे पंद्रह तारीख को भी देख रहे हैं या सोलह तारीख को देख रहे हैं पाँच रुपये संतानवे पैसा। ये कैसे पॉसिबल है कि आप एक एवरेज लोड ही चला रहे हैं? क्या वो कोई भी बंदा टाइमर लगा के रखा है क्या कि लोड एक्यूरेट चलेगा? या यहाँ पे देखेंगे सत्रह तारीख को फिर दस रुपये इकसठ पैसा, ये पॉसिबल है क्या? किसी एक meter के अंदर हम नहीं दिखाएंगे, एक और meter को आपको दिखाते हैं दूसरा, यहाँ पाँच रुपये संतानवे पैसा, ये पॉसिबल है क्या पाँच रुपये संतानवे पैसा की एक्यूरेट फिक्स लोड चल रहा है? नहीं, ये एक सिस्टम का फॉल्ट है। यहाँ पे अपने इस चीज़ को देख लिया। अब हम दूसरे एक जो हमारे पास है, दूसरे या हम कह सकते हैं दूसरा meter या हम कह सकते हैं दूसरा कंज्यूमर, उसका भी हमने इसी एप्लीकेशन के अंदर लिंक किया हुआ है। इसके अंदर ऑप्शन आता है लिंक करने के लिए, उसको भी हम दिखाते हैं। मैंने पाँच से छः जगह पे देखा ये फॉल्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे आप देखेंगे तो एक चीज़ लिखा हुआ भी है, this charge calculation for electricity consumer, यानी यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि आपका बीस तारीख तक या ये अपडेट कर दिया गया है। उसके बाद का चलिए ये दो दिन तो कोई बड़ी चीज़ नहीं है, अपडेट करने के लिए कोई बड़ा चीज़ नहीं है। नीचे कस्टमर का नंबर है कॉल करने के लिए, तो कस्टमर तो कॉल रिसीव ही नहीं करता है। मैंने ये आधा आधा घंटा तक कॉल लगा करके देखा है, बस वेट कीजिए, रिसीव नहीं होता है कॉल। ये तो खैर कस्टमर केयर नंबर या जिस भी कारण फॉल्ट का है या जो का है रिसीव नहीं होता है, ये भूल ही जाना है आपको। अगर आप सोच रहे हैं कि हम कस्टमर केयर में कॉल करेंगे और जो हमारी समस्या है उसको बताएंगे, उसका समाधान होगा, तो ये नहीं हो सकता है, क्योंकि कॉल रिसीव ही नहीं हो रहा है तो फिर कैसे समस्या हल होगा। यहाँ पे बैक आ गए, बैक आने के बाद हम दूसरा आईडी यानी जो दूसरा हमारा यहाँ पे और meter का हमने लिंक किया हुआ है, ये इजीली लिंक हो जाता है। जैसे एक ही आपके पास एप्लीकेशन है, एक ही बंदा कोई रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है दो चार छः आठ दस आप कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे तीन आ, हम कह सकते हैं अकाउंट को या तीन smart meter को यहाँ पे लिंक किया हुआ है। ऊपर प्लस का लिंक है, यहाँ प्लस पे जैसे हम क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे कुछ डिटेल्स मांगेगा, हम दे देंगे। अगर आप ये जानना चाहते हैं इसको रजिस्ट्रेशन कैसे करें तो उसका भी मैं एक वीडियो अपलोड कर दूंगा, आप लोग कमेंट कीजिए। इसका भी चलते हैं व्यू माई पे, इसका भी कैलकुलेशन देखते हैं। तो इसका भी यहाँ पे इक्कीस तारीख के बाद चलिए लास्ट में चलते हैं, नौ तारीख को देखेंगे जीरो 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 है, कोई इसमें नहीं है। दस तारीख को यहाँ पे छियानवे रुपया उन्नासी पैसा बिल आया था बीस यूनिट का। इसके बाद चलिए हम इसके आगे चलते हैं, देखते हैं यहाँ पे ग्यारह तारीख को उनतीस रुपया सत्रह पैसा ये फ्लक्चुएट किया। फिर यहाँ पे बारह तारीख को तैंतालीस रुपया नौ पैसा। अब यहीं पे आप देखिए बारह और तेरह को कैसे सेम हो सकता है। लोड तो कोई भी बंदा कम ज़्यादा चलाता है एक साथ, तो कंटिन्यू एक बराबर ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए फिक्स तो है नहीं, उसमें भी लाइट कभी कम आता है ज़्यादा है, ये तो हो नहीं सकता है। अब एक रुपया तैंतीस पैसा वाला आप देख रहे हैं पंद्रह तारीख को, उसके बाद यहाँ पे तिरपन रुपया सैंतीस पैसा आप देख रहे हैं, फिर तैंतीस रुपये इक्यासी पैसा आप देख रहे हैं, फिर एक रुपया तैंतीस पैसा। ये कैसे पॉसिबल है? क्या उसके यहाँ लोड चला ही नहीं? ये हो सकता है? नहीं हो सकता है। अब यहाँ पे इस तरह से आपका ये शो कर रहा है। इसके अंदर भी बहुत से पॉइंट पे आप देखेंगे तो आपको फिक्स नज़र आएगा, जो ये पॉसिबल नहीं है। ठीक है, एक रुपया तैंतीस पैसा या छियासठ रुपया उनतीस पैसा, ये फॉल्ट है इसके अंदर। आप कितना वो आईडी को लेकर आप भी कंपेयर कर सकते हैं। और अगर आपके यहाँ smart meter लगा है और आपके यहाँ ये समस्या आ रहा है तो आप एक बार ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं, ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास जाए कि हाँ इसके अंदर ये फॉल्ट है और इस तरह से चेक कर सकते हैं। और हर कोई जिसके यहाँ भी smart meter है आप चेक ज़रूर करें। और कस्टमर केयर नंबर दिया गया है, कॉल कीजिए, रिसीव होता है, बात होता है, वो भी हमें कमेंट करके आप बताइए, क्योंकि मैंने बहुत ट्राई किया, कॉल रिसीव नहीं होता है। तो ये फॉल्ट है इसके अंदर, या हम कह सकते हैं जो भी प्रॉब्लम्स, स्कैम भी बहुत से लोग कर रहे हैं, फर्जीवाड़ा भी बहुत से लोग कर रहे हैं, इसको क्या कहेंगे आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं।